तुम्हें उचार्षने सबसें के दो रायता हूँ पहला काम उनोंने कहा कि सवेरे जब उबो तो भगवान दे कहा प्रभू मैं तो मर गया था अब जगा दिया तुमने जगा दिया तो तुमने कोई ताम के लिए जगाया हो गा प्रभो जो भी उसे घलती हुई हो, सही हुआ गलत भूआ हो. तो तुमने कराया, प्रभू इसको छमा करो, इसके तकरम पाफड़ासिके साथ से कुमो, तुम इसे इकाल करो. तो गोले कल्यार हो जायगा, जगने के दमेर वाक्ता करो शोने के दमेर, और दो चीनिये और करो. एक काम करो कि 10-10, 20-30, 20-30 मिनट, 20 महारे को समय निकले, उसमें ध्यान करो प्रिस्त का और उस इसको ध्यान करके गुब गले लाया करो, कि तहां बला दिया, कहां अच्छी बुद्धिद हो, कुछ करो जिसमें इस नागर से बहुत आगर से पाव जाओ, इसी से कल्यान आसू, जब भन्वान की याद मे, आसू बहते हैं, तो सारे चीजों के आपि कि गलुषकों बना देते हूँ, और आपको सबेत्र बना देते हैं सारे क्यान इसने कर रहना कि चित्त के अठुस्त बतो जाएँ, आंस्ता करती के लिए किन करत कर दें। तो हीश्वर से प्रेम भाव से रोने से चित्त की सबस्ता नस्थ हो जाएगी। तीसरा काम करो। पर चौता जटकाप बताईए आपको तो चौता ता आप बले जोड़े हैं? चौता ता आप जोड़े हैं? त्मा चुटा जा रहा है। एक पिले था टत कहिता है। सरेयर शाप, एक टीओला सौरता झालषा है सुरेंटर। सुरेंटर। सुरेंडर तुन में कोई कहा तुमार्पण का घए भनने उनको सुमार्पण कर दो सब में बलेगे लाम प्रेम को सुल्जे हैं? तो अगर मिल रहा है तो प्रसाद है और जब दर दे रहे हो तो ध्यान रखो कि इश्वर को दे रहे हो तो क्या तुम ये इश्वर को दे रहे हो तो क्या तुम ये इश्वर को दे सकते हो क्या जब मिल रहा है ये महानों कि इश्वर कर दिया हुआ है और जब दे रहे हो तो य तो ये चार वरंची के पकड़ लो, इवन में आज जात्मी कल्याड हो जाएगा, बागी तो सास्तों में बहुत कुछ लिका हुआ है। तो कोई भी मैंने कहा ना कि किसी भी एक रास्ते पर जोग करके चल दिए। क्योंकि इश्वाज तो हर जगह है, हाल इव्यापा के सरवत, समाना, प्रेम ते प्रगट, हो ही मैं जाना, तो कहीं ते सुरू कर दीजिए। क्योंकि इश्वाज कहीं भी है, जिस चीज तो पकड़ भी चलेगे तो इश्वाज पहुंच आएगे। एक उदारान के वाज भाग जदब देता हूँ, एक कहीं नने कल्यान ने कल्यान ने तहानी पढ़े। एक महात्पा दे, तो दिंबार खेत में बैच्टे के विष्टी का धेला तोड़ पे लेखेंगे। और वो मुख दोगे। धेला तोड़के। हाँ! कैसे? सब्सक्राइब कुछ कर दे, कर दे, उनके मन में असकेता है ना? कर्मों के बंद, जन्म को लेना होता है? जन्म का रास्ट क्या है? मेरी कुछ इक्षाएं अतरत रहे गए, उनको पाने के लिए शरीर चाहिए कि नहीं? कुछ भोगिना क्या हो नकी बंद, कुछ कर्म के होगा है, उनको का रास्टों के ईक शरीर चाहिए। अगर कर्म है और संसकार है तो सरीर चाहिए होगा और यह जायए। जन्म की आतरा चालू रहें धिने हैं जिन्म का लिए होगा? पकी किसरीन हो झाथ सीषबम हो जाएक है है लग महतुत OND, मनेद काहते हैं हैम जिन प्रम पाने करने की पनली हमें अभी इंड़्य उसमें पुछ बहुत पुछ बोठक चिंतन नहीं होगा भुरा भुरा भोश्य हो तो भी बहुत अत्यधिक अच्छाई आपको असाहीश हमा दिए oh तो आपको आँफ को अमानवी बना देता है, दुक आपको अमानभी बना देता है,गा दुखमेशन दुक को आपको मनुष्यों से नहीं रहे दोंके अमाने दोंतों दों बना दोंके। तो अगर हम ज्यान के द्वारा संचित कर्मों को नस्थ कर दें भगवान को इश्वरार्पन गुति से किये जाने वाले कर्मों का फल को नस्थ कर दें और भोग करके जो प्रार्ण से शरीर मिला है भोगना माने क्या रोय गाय बिना भोगना जब भी हम कोई काम करते हैं फल खाया तो फल के दो हैं फल खाते ही अच्छा या बुरा लगता एक तफ्काल फल यह भोग रखी हो और फल खाते ही एक कूछ वज़दकार पड़ता है फिर से उस फल खाने के इच्छा होती है या फलकोण नहीं खाने के इच्छा होती है वोई खाना खाया आती है बोजन खाये अच्छा किया बोजन अच्छा गठा है भाला गोजन Boys वावाइट करने के इच्छार पएदा करता है यह आगर हम दैने ह्ट्ष जगाए अगर हम चीज़ों को भोग सकें, तो जो भोगा जा रहा है कर्म, तो नए कर्म का निर्मान का समझें बंद कर देगा, यही साइन्स है, यही मिस्प्री है, यही रास्त है, कि कर्म को कैसे किया जाए, कि उसका संस्कार ना बनने पाए. पूर समस्कर्म जान से नस्को जाएंगे, वर्तकमान कर्म तो दिख्षा से नस्को जाएंगे, और भोग करके नस्को जाएंगे, और जो अभी करूं के ना इन फ़लों का वविश्य के लिए, इस ना आश्तार बंदी से नस्को जाएगा, और आपके पाद कर्म नहीं होगा, तो मुख्ती हो जाएगा, क्योंकि शरीर किसके लिए भी लेगा, इस तरहा चोटा का रहाश्य है, इसके रहाश्य को हम अधिले के लिए बहुत आरे साम से, तहीं कि जगा है, हम लोग अलुक्षिक लजा भी कावारी है, कि आतिनत प्रेम आप से उन्होंने दे शब चीद कि छाएगा हा हा शोटा है हा शोटा है हा हा ह aprendर चाआर कि मिलेकश एस धिए